नमस्कार दोस्तों, मैं रोहन शर्मा स्वागत करता हूं आप सभी का आपके अपने चैनल ज्योतिष एंड वास्तु में। कैसे हैं आप सभी दोस्तों? सबसे पहली चीज मैं आपको बताता हूं, संडे की शाम को छह बजे लाइव सेशन है। आप सभी से रिक्वेस्ट करूंगा कि लाइव सेशन में जुड़िएगा और आपके जो भी सवाल हो वो आप पूछ सकते हैं। पर इस बार संडे की शाम को लाइव सेशन में मैं बात करूंगा यहां पर कोरोना की सेकेंड वेव के बारे में। जी हाँ, ये बात मैंने आपको बताना शुरू कर दिया है। कोरोना की सेकेंड वेव से रिलेटेड अगर आपके पास कोई भी सवाल हो तो वो आप मुझसे भेज सकते हैं। बहुत सारा कंफ्यूजन जो मार्केट में फैला हुआ है, मैं कोशिश करूंगा कि उस कंफ्यूजन को यहाँ पर क्लियर कर पाऊं। तो इसीलिए कोरोना की सेकेंड वेव के बारे में हम बात करेंगे दशहरे के दिन के दिन। दशहरे के दिन कोरोना के बारे में बात करना भी अपने आप में एक बड़ी विशेष बात है। इसके बारे में हम और चर्चा करेंगे संडे की शाम को छह बजे। तो आप सभी से रिक्वेस्ट करूंगा जहां कहीं पर भी हो मोबाइल में यूट्यूब जरूर ऑन करिएगा और वीडियो को जरूर सुनिएगा। अब बात करते हैं यहां पर energy update की। क्या रहेगी आपकी एनर्जी, कैसी रहेगी आपकी एनर्जी दशहरे के दिन, navratri के आखिरी दिन यहां पर आपकी एनर्जी किस तरह से जा सकती है। देखिए, पच्चीस October दो हज़ार बीस, कैलकुलेशन करते हैं डेट का, पच्चीस October दो हज़ार बीस, पांच और दो सात, पच्चीस का कैलकुलेशन आता है सात। पूरा कैलकुलेशन क्या आता है, सात और एक आठ और चार बारह, दो और एक तीन। तो सात और तीन का एक यहाँ पर कॉम्बिनेशन यहाँ पर बना हुआ है और सात और तीन की कॉम्बिनेशन की देखते हैं हम क्या एनर्जी यहाँ पर निकलती है। देखिए, आज के दिन का जो energy update है वो कुछ इस प्रकार से रहने वाला है। आज के दिन यहाँ पर आप सभी के लिए कहीं ना कहीं एक बिजी डे रहेगा। अब आप कहेंगे सर संडे का दिन है, बिजी कैसे हो सकता है? पर यकीन मानिए दोस्तों, आधा दिन आप सभी का बिजी रहेगा आज के दिन। किसी न किसी काम में आप उलझे रहेंगे और दोपहर से पहले पहले का जो समय रहेगा ये काफी ज्यादा हेक्टिक शेड्यूल हो सकता है आपका। ऐसे चांसेस यहाँ पर दिखाई दे सकते हैं। कहीं आना हो, कहीं जाना हो, किसी से मिलना हो, किसी परिजन की डेथ हो गई हो, कुछ ऐसे भी चांसेस आपके हो सकते हैं। तो यहाँ पर कहीं ना कहीं आप किसी न किसी कारण से दोपहर से पहले पहले बिजी रहेंगे, ऐसे चांसेस यहाँ पर दिखाई देते हैं। दोपहर के बाद का जो समय रहेगा वो आप सभी के लिए खुशनुमा रहेगा, वो आप सभी के लिए अच्छा रहेगा और वो आप सभी के लिए कहीं ना कहीं फायदेमंद भी रहेगा। जी हाँ, तो संडे का जो ये energy update है ये काफी ज्यादा कमाल दिखाने वाला है, काफी ज्यादा अच्छा यहाँ पर दिखाने वाला है। संडे का जो energy update है ये आप दो आप सभी को यहाँ पर दो तरह से फायदा और नुकसान भी दे सकता है। फायदा कैसे देगा? देखिए, फायदा ऐसे देगा कि कल कहीं ना कहीं किसी से विशेष व्यक्ति से मुलाकात हो सकती है।
तो वहां पर अगर आपका कोई काम निकलवाना हो तो आप निकलवा सकते हैं। और नुकसान किसे देगा? नुकसान ये देगा कि सुबह सुबह का जो समय रहेगा वहां पर हेक्टिक शेड्यूल के कारण आप सभी को दिक्कतें भी हो सकती हैं, आप सभी को परेशानियां भी हो सकती है। तो थोड़ा बॉडी एक हो सकता है, थोड़ा सा हेल्थ में आपको down down low low feel हो सकता है, ऐसे चांसेस यहाँ पर दिखाई देते हैं। पर बिल्कुल निश्चिंत रहिए, बिल्कुल परेशान मत होइए, बहुत ज़्यादा खराब दिन नहीं है, दिन बहुत अच्छा है, बहुत प्यारा दिन है। देखिए बहुत शुभ संयोगों वाला भी दिन है कल का। क्या क्या शुभ संयोग है यहाँ पर पच्चीस अक्टूबर को? देखिए navratri का आखिरी दिन है, दशहरा भी साथ में पड़ रहा है, तो एक ही दिन navratri और दशहरा भी आ गए यहाँ पर। और बुराइयों का नाश होगा, अच्छाइयों पर विजय होगी और कोरोना जैसी बीमारियों से भी हम दूर होंगे यहाँ पर। साथ ही साथ संडे का लाइव सेशन भी है हमारा, तो उसमें भी जरूर आना है, तो वो भी खुशी की बात है क्योंकि मैं खुश होता हूँ हमेशा। इसके अलावा आप देखेंगे तो आप अंदर से काफ़ी ज़्यादा प्रसन्न महसूस करेंगे अपने आप को। जी हाँ, अंदर से आप काफ़ी ज़्यादा खुश महसूस करेंगे, अंदर से काफ़ी ज़्यादा हैप्पी फील करेंगे आप। कल का दिन कुछ विशेष एक मीठी खुशी लेके आने वाला है आप सभी के लिए। तो आप सभी को पुराने लड़ाई झगड़ों को खत्म करने का बहुत अच्छा दिन है। अगर पुराने लड़ाई झगड़े खत्म करना चाहते हैं किसी के साथ, बिल्कुल कर लीजिएगा, कोई परेशानी नहीं होगी और बहुत आराम से आपका दिन निकलेगा। यहाँ पर यह मैं उम्मीद करता हूँ और ये मैं देख भी सकता हूँ। यहाँ पर आप सभी को क्या करना है, कहाँ सावधानी रखनी है। देखिए आज के दिन जैसे मैंने कहा पुराने लड़ाई झगड़े खत्म करने का दिन है, तो डेफिनेटली बातचीत में आपको बहुत अच्छे रिजल्ट मिलेंगे और बातचीत से आप हर बात को सुलझा सकते हैं। तो इसीलिए मैं आपको कहूंगा कि कल के दिन जो भी पुराने मुद्दे हैं उन्हें सुलझा दीजिए, बहुत अच्छा दिन है और पुराने मुद्दों को सुलझाने का काफी ज्यादा अच्छा दिन यहाँ पर आप सभी के लिए है। दूसरा आपको क्या करना है, दूसरा कल के दिन आपको जो सुबह सुबह नहाते समय पानी में गंगा जल जरूर मिलाना है। पच्चीस अक्टूबर दो हज़ार बीस को सुबह सुबह नहाते समय पानी में गंगा जल जरूर मिलाना है और कच्चा दूध अगर मिला पाए तो वो और भी अच्छी बात है, मजा आ जाएगा, दिन आपका शानदार जाएगा। इसके अलावा और आपको क्या करना है, लाइट कलर के कपड़े पहनने हैं। जी हाँ, लाइट कलर के कपड़े पहनने हैं और लाइट कलर के वस्त्र धारण करके आपको अपने दिन को यूज करना है, आपका दिन और भी ज्यादा अच्छा जाएगा। अब एक विशेष और महत्वपूर्ण उपाय क्या करना है आपको, देखिए यहां पर एक विशेष और महत्वपूर्ण उपाय बताने से पहले एक इंपॉर्टेंट चीज यहां पर बता देता हूं। यहां पर जो भी मैं आपको उपाय बता रहा हूं ये किसी तंत्र विद्या से संबंधित नहीं है, ये किसी टोटके से संबंधित नहीं है। मेरे उपायों को आप टोटके का नाम बिल्कुल मत दीजिएगा, ये बात विशेष ध्यान रखिएगा कि मैं आपको टोटके नहीं बता रहा हूं। टोटके एक तरह से मैं नेगेटिव वर्ड मानता हूं हमेशा, तो मैं टोटकों को टोटका वर्ड में अच्छा नहीं मानता टू बी ऑनेस्ट। तो इसीलिए ये जो भी मैं आपको उपाय बता रहा हूं ये सरल, शुद्ध और पवित्र और वैदिक उपाय हैं, ये ध्यान रखिएगा। ना तो ये कोई लाल किताब के उपाय हैं, ना ही ये कोई किसी भी तरह से टोटके हैं, तंत्र हैं, इससे किसी भी प्रकार से संबंध इनका नहीं है।
इसीलिए घरेलू सिंपल और शुद्ध उपाय आप सभी को बता रहा हूं, इसलिए इन उपायों को अपने दिमाग में लेके कोई भी गलत धारणाएं मत रखिएगा। ये एक रिक्वेस्ट करता हूं आप सभी से, इन उपायों को अपने दिमाग में लेके कोई गलत धारणाएं मत रखिएगा। ये उपाय करने के बाद आपका फायदा होने के चांसेस तो काफी ज्यादा हैं, पर आपके नुकसान होने की कोई चांसेस यहां पर नहीं है। इस बात का विशेष ध्यान रखिएगा। इसके बारे में मैं और डिटेल में बताऊंगा लाइव सेशन में। ओके, अब यहां पर राशि की एक बार बात कर लेते हैं कि किस राशि के लिए कल का दिन जो पच्चीस अक्टूबर का दिन रहेगा वो शानदार जाने वाला है। देखिए राशियों में अगर हम बात करें तो मेष राशि, वृषभ राशि, सिंह राशि, तुला राशि और मकर राशि के लिए शानदार दिन जाने वाला है। मेष राशि, सिंह राशि, तुला राशि और मकर राशि के लिए दिन शानदार जाने वाला है। बाकी की राशियों के लिए भी दिन अच्छा है, दिन खराब नहीं है। बाकी की राशियों के लिए भी दिन अच्छा है, खराब नहीं है। नंबर्स में अगर हम बात करें तो नंबर्स में अगर हम देखें तो नंबर तीन नंबर यहां पर अच्छा जाएगा, नंबर चार नंबर यहां पर अच्छा जाएगा, नंबर छह यहां पर शानदार जाने वाला है, नंबर सात यहां पर शानदार जाने वाला है। जी हाँ, तो यहां पर इन नंबर्स के लिए भी काफी ज्यादा अच्छा है। बाकी के नंबर्स के लिए भी दिन अच्छा है, दिन खराब नहीं है। अब यहां पर हम बात करते हैं उस अचूक उपाय के बारे में जिसका आपको बेसब्री से इंतजार रहता है, उस अचूक उपाय के बारे में जिसको करने से आपको मन की शांति भी मिलती है और आपके काम भी होते हैं। आइए जानते हैं क्या एक अचूक उपाय वो आपको करना है। बहुत ही सिंपल उपाय है, कोई पैसा नहीं लग रहा इस उपाय को करने में, ना ही कोई मेहनत लग रही है। बहुत ही ज्यादा सिंपल उपाय है। देखिए कल वाला भी उपाय जो मैंने आपको बताया था, चाय में लौंग डाल के करने वाला, वो भी कितना शानदार उपाय था और आप सभी ने किया होगा, आप सभी को फायदा मिला होगा, मैंने भी किया था। अब आइए बात करते हैं यहाँ पर आने वाले दिन के उपाय के बारे में। पच्चीस अक्टूबर दो हज़ार बीस को आपको क्या करना है। रात को सोते समय रात को सोते समय अपने सिरहाने, मतलब कि अपने सिर के पास एक छोटा सा ग्लास दूध का भर लीजिए या या एक कप दूध ले लीजिए और उसे आप वहां पर रख दीजिए। कोशिश करिए स्टील के पात्र में दूध दूध लें, स्टील का कोई भी बर्तन ले लें, कोई कटोरी ले लें छोटी सी, और उसमें आप दूध भर लें, थोड़ा सा, बहुत ज़्यादा नहीं। रॉ मिल्क होना चाहिए, इस बात का विशेष ध्यान रखिएगा। कच्चा दूध अगर आपको मिल जाए तो वो बहुत सही है, कच्चा दूध आप भर के रख सकते हैं। थोड़ा सा आपको दूध भरना है और जहां पर आप सोते हैं वहां पर आपको रखना है। अगर घर में बहुत सारे सदस्य हैं तो हर सदस्य को ये करने की जरूरत नहीं है। जो घर के सबसे बड़े मेंबर हैं, जो सबसे बुजुर्ग मेंबर हैं, उनके सिरहाने आप ये चीज रख दें। कुछ नहीं करना है, एक पात्र लेना है, उसमें दूध भरना है और उसे रात को सोते समय अपने पास में रखना है।
पूरी रात निकल जाएगी। सुबह उठ के उस दूध को या तो पीपल के पेड़ पर, बरगद के पेड़ पर, बबूल के पेड़ पर या किसी भी पेड़ पर, अगर इन तीनों में से कोई भी नहीं हो आपके पास तो फिर आप किसी भी पेड़ पर उस दूध को डाल दें। अगर पीपल का पेड़ हो तो प्रायोरिटी पीपल के पेड़ को, या बरगद का पेड़ हो तो बरगद बरगद के पेड़ को जरूर दीजिएगा। अगर नहीं हो तो कोई बात नहीं। दूध लेना है आपको, सोना है रात को और सुबह उठ के उस दूध को डालना है। बहुत सिंपल काम है, कुछ नहीं करना है इसके अलावा, सिर्फ इतना सा उपाय आपको करना है। इससे आपको बहुत ज़्यादा फायदा मिलेगा, देखिएगा बहुत ज़्यादा अच्छे रिजल्ट आप सभी को मिलेंगे। और जो भी रिजल्ट आपको मिले वो कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिएगा, भूलिएगा बिल्कुल मत, ताकि बाकी लोगों को भी पता चल पाए कि इतना सा काम कितना बड़ा फायदा भी कर देता है कभी कभी। इसके अलावा अगर आप मुझसे कुछ और पूछना चाहते हैं, कुछ और जानना चाहते हैं, अपनी कुंडली का एनालिसिस करवाना चाहते हैं जो कि मैं पेड करता हूं, आप मुझसे संपर्क कर सकते हैं। मैं पूरी पूरी कोशिश करूंगा आपकी हर संभव मदद यहां पर कर सकूं। कुछ और जानना चाहते हैं, कुछ और पूछना चाहते हैं, व्हाट्सएप पे मैसेज कर सकते हैं इसी नंबर पर। वीडियो को लाइक बटन पे जरूर क्लिक करिए, वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए, ज्यादा से ज्यादा लोगों तक पहुंचाइए ताकि ज्यादा से ज्यादा लोग इस वीडियो को देख पाएं और इस वीडियो को आगे तक फॉरवर्ड कर पाएं। धन्यवाद।